Hi guys, I came here with a new video in which I am telling about you cinematic effects. तो दोस्तों आज मैं ये बताने वाला हूँ आपको कि CinematicEffects जो होते हैं कि उनको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ईजिली कम ड्यूरेशन में आपको मैं फटाफट बताने वाला हूँ कि हम अपने जो वीडियो है उसके अंदर CinematicLook कैसे लेके आए। तो दोस्तों ये वीडियो जो आप देख रहे हैं, इस वीडियो को चेंज करूँगा मैं इस वीडियो में, दिस इंटू दिस।
तो दोस्तों ये है मेरी ओरिजिनल वीडियो क्लिप जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ये अपनी फ़ाइल ले ली है। यहाँ से मैं अपनी एडजस्टमेंट लेयर रेडी कर लेता हूँ, जिससे मैं सिर्फ एडजस्टमेंट अपनी अकॉर्डिंग एक अलग लेयर के हिसाब से कर सकूँ, डायरेक्ट मैं अपने वीडियो पे इफेक्ट्स ना डाल सकूँ। यहाँ से मैंने अपनी एडजस्टमेंट लेयर ले ली है। यहाँ से थोड़ी सी इसको थोड़ा सा आगे की तरफ कर देते हैं तो बराबर हो जाएगी। तो जितनी भी हम एडिटिंग करेंगे वो सारी एडजस्टमेंट लेयर के ऊपर होगी। हम अपनी ओरिजिनल वीडियो के ऊपर हम कोई भी इफेक्ट नहीं डालने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने ये लुमेट्री कलर्स को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है और लुमेट्री कलर्स में हम यहाँ पर नीचे जाएंगे। तो यहाँ पर हम आ गए हमारे लुमेट्री कलर्स में। तो हम सबसे पहले जाएंगे हमारे यहाँ पर टिंट में जो वाइट बैलेंस है, और इसको यहाँ पे सबसे पहले थोड़ा सा यहाँ पे हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। इसे थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे हमें एग्जैक्ट दिख जाए। तो यहाँ पर हमारा जो ब्लैक्स है उसको थोड़ा सा यहाँ पर हम कम करेंगे और जो हमारे वाइट्स है इसको थोड़ा सा हमें ज़्यादा करने की ज़रूरत है क्योंकि लाइट थोड़ी सी कम है इसके अंदर। यहाँ पर शेडोज़ को हम यहाँ पर थोड़ा कम करेंगे। यहाँ पर जो हमारी बेसिक हाईलाइट्स है वो हम यहाँ पर करेक्ट करने की कोशिश करेंगे और सेचुरेशन को थोड़ा सा बढ़ाएंगे जिससे इसमें कलर में थोड़ा सा इन्हेंस हो जाए। तो यहाँ पर हमारी बेसिक सेटिंग्स हो चुकी हैं जो कि मैंने मेरी ओरिजिनल वीडियो पे किया है। आप जितने भी मैं अपने जितने भी इफेक्ट डालूंगा वो जो मैंने एडजस्टमेंट लेयर डाली है इसके ऊपर लगाऊंगा। तो हम सबसे पहले यहाँ पर जाएंगे हमारे आर जी बी कर्व्स के अंदर। यहाँ पर मैं बेसिकली तीन पॉइंट यहाँ पर मैं बनाऊंगा जिससे हम नॉर्मली हमारा अच्छे से इसके अंदर कलर करेक्ट कर सकें। तो सबसे नीचे से हम करेंगे हमारे शेडोज़ के लिए, जो हमारी नॉर्मल शेडोज़ है, लोअर शेडोज़ को हम यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ करेंगे और जो मिड टोन है उस मिड टोन को थोड़ा सा शेडोज़ में लेके जाएंगे एंड जो अपर कर्व है उसको हम थोड़ा सा वाइट लाइट में लेके जाएंगे जिससे हमारे जो वीडियो है वो इसके अंदर CinematicView जो हमें देखने को चाहिए वो हम अपने अकॉर्डिंग वीडियो के हिसाब से यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पर एस शेप जो बनने वाली है, जो नॉर्मल जो हमारी देखने को मिलती है CinematicLook में, यहाँ पर एस शेप देखने को मिलती है। तो यहाँ पर फाइनली हमारा कर्व्स का सारा के सारे इफेक्ट्स हम यहाँ पर डाल चुके हैं। इसके बाद हम जाएंगे एच एस एल सेकेंडरी के अंदर। यहाँ पर हम हमारी जो सेटिंग्स हैं वो यहाँ पर करेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर थोड़ा सा ब्लू टोन थोड़ा सा आ जाए जिससे हमारी जो वीडियो है वो थोड़ी सी बहुत एक्चुअल जो कलर हमें चाहिए है वो कलर हमें देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर हमारे एच, एस और एल को हम यहाँ पर करेक्ट करेंगे जिससे हमारी जो वीडियो है वो बहुत ही इसके अंदर जो कलर्स हमें जो निखर के देखने को मिलेंगे वो यहीं से देखने को मिलते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा करेक्ट करूँगा।
यहाँ पर हम सिर्फ अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग सारे कलर्स को करेक्ट करने की कोशिश करेंगे। नीचे की बात करें तो हम यहाँ पर डिनोइस को थोड़ा सा बढ़ाएंगे एंड ब्लर को थोड़ा सा हमें बढ़ाने की ज़रूरत है, जिससे हमारी वीडियो में ब्लरनेस और डिनोइस जो है वो सारी हट जाए। अब हम यहाँ पे आते हैं हमारे colour correction में। जो हम यहाँ पे colour correction जो हम देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा इसको ब्लू की तरफ लेके जाऊँगा, जिसमें हमें थोड़ा सा रियल इफेक्ट हमें देखने को मिले पानी का और जितने भी कलर हैं। तो यहाँ पर ऑल सेट हो चुका है। तो अब लास्ट में हम जो बिल्कुल लास्ट का जो बचा है, यहाँ पर हम कॉन्ट्रास्ट और शार्पन और सेचुरेशन को थोड़ा सा चेंज करने की ज़रूरत है, जो कि हमें वीडियो के अंदर मेरे को थोड़ी सी कमी देखने को जो मिल रही है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, शार्पन को थोड़ा सा बढ़ाने की ज़रूरत है और सेचुरेशन को थोड़ा कम करने की ज़रूरत है यहाँ पर। तो दोस्तों इसमें हमारा फाइनल जो स्टेप रहा है वो हमें कर्व्स में जाके मिलेगा, जहाँ पर हमें हुई सेचुरेशन में जाके नीचे देखने को जो मिलने वाला है, जहाँ पर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं लूमा वर्सेस सेचुरेशन के लिए। यहाँ पर हम जो हमारा लास्ट जो हमारा है जो शेडो इसके अंदर थोड़ी कम करने की ज़रूरत है, जो इसमें शेडो हमें जो देखने को मिल रही हैं, जो बिल्कुल क्लियर कट शेडो यहाँ पर हमें देखने को चाहिए, तो हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा सेट करेंगे। यहाँ पे इसको मैं बिल्कुल नीचे की तरफ लेके चला जाता हूँ, जिससे हमें हमारी शेडोज़ बिल्कुल क्लियर देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर हमारा ये फाइनली रेडी हो चुका है। अब क्रिएटिव्स में जाके हम बिल्कुल जो लास्ट में जो हमारी सेटिंग्स जो बची थी उसको बिल्कुल फाइनल करके हमारा जो बिल्कुल लास्ट स्टेप बचा है, इसके बाद ये बिल्कुल सिनेमेटिक व्यूज़ हमें देखने को मिल जाएंगे। CinematicLook इसके अंदर हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये शार्पन को हमें थोड़ा सा बढ़ाने की ज़रूरत है, जो कि बिल्कुल फाइनल वीडियो में हमें देखने को मिल रहा है, और वाइब्रेंस को हमें थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा और सेचुरेशन में थोड़े से कलर करेक्ट हो जाएंगे। एफएक्स पे क्लिक कर रहा हूँ तो आपको देख ही पा रहे होंगे कि कितना हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि क्या इफेक्ट्स हमें यहाँ पे लगाए हैं। तो बूम दोस्तों, हमारा यहाँ पर काम हो चुका है। मैं आपको फाइनल वीडियो यहाँ पर आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को subscribe करना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।